Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल से एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है। एनएसयूआई मेडिकल विंग के संयोजक व छात्र नेता नर्सिंग स्टूडेंट्स को लेकर PNB मुख्यालय पहुँचे। छात्र नेता ने PNB बैंक से दस हजार रुपए लोन लेने की गुहार लगाई ताकि वे जमानत की राशि भर सकें। PNB बैंक के शाखा प्रबंधक को छात्र नेता ने एक लंबा चौड़ा पत्र भी लिखा, जिसमें उन्होंने नर्सिंग घोटाले का उल्लेख किया। छात्र नेता ने भाजपा पर गंभीर आरोप भी लगाए हैं। उन्होंने कहा कि वह लंबे समय से शिक्षा माफिया के खिलाफ नर्सिंग छात्रों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, जिसे भाजपा की तरह रोकने की कोशिश कर रही है। इसके लिए पुलिस ने उन्हें पाँच बार से ज्यादा बार गिरफ्तार कर चुकी है, जबकि दो से तीन बार जेल भी जा चुकी है। अब तक पुलिस प्रशासन ने कल तक दस हजार रुपए जमा करने का आदेश जारी किया है। रुपए जमा नहीं होने की स्थिति में छह माह के जेल भी भेजा जाएगा। इससे बचने के लिए छात्र नेता ने बैंक में लोन के लिए आवेदन किया है।
आज हम सभी नर्सिंग छात्र छात्राओं के साथ में पंजाब नेशनल बैंक यहाँ पर लोन लेने के लिए आए हैं, क्योंकि ये वही पंजाब नेशनल बैंक है जिसने नीरव मोदी को करोड़ों रुपए का लोन दिया था और वो देश छोड़ के भाग गए। लेकिन अब आज हम पंजाब नेशनल बैंक से वादा करते हैं कि हमें दस हजार रुपए का लोन दिया जाए, क्योंकि नर्सिंग फर्जी नर्सिंग कॉलेजों की लड़ाई लड़ने के लिए सरकार द्वारा जब हम नर्सिंग छात्र छात्राओं की हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और फर्जी नर्सिंग कॉलेजों के कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, तो सरकार द्वारा हमारे ऊपर झूठे प्रकरण दर्ज कर, कर दिए गए।